hello doston, कैसे हो आप सब? मेरा नाम है संजय और आप देख रहे हैं TECH GYAN 4U। दोस्तों, आज की इस video में मैं हाल ही में लॉन्च हुए Oppo A78 5G smartphone का एक quick detail और camera सैंपल दिखाने वाला हूं। तो अगर आपको ये video पसंद आए तो इस video को लाइक करना ना भूलें और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए शुरू करते हैं video और जानते हैं इसका कैमरा परफॉर्मेंस कैसा है। चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इस स्मार्टफोन के बारे में।
चलिए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं इस स्मार्टफोन के फीचर के बारे में। इसमें दोस्तों मीडियाटेक का डायमेंसिटी 700 प्रोसेसर दिया गया है, जो कि एक 5G चिपसेट है और 7 nm पर बेस्ड है। 6.56 इंच की HD plus IPS की एक LCD स्क्रीन दी गई है, जिसमें आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। आठ जीबी की रैम है, एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाता है। 50 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का ड्यूअल रियर कैमरा और 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है। पाँच हजार एम एच की बैटरी दी गई है, जिसको पावर अप करने के लिए 33 वाट का सुपर वूक चार्जर दिया गया है। यह कलर OS 13 पर रन कर रहा है, जो कि बेस्ड है एंड्रॉइड 13 पर। इसके बैक साइड को देखें तो इस पर आपको शिमरिंग कलर्स देखने को मिल जाते हैं। कैमरा का मॉड्यूल कुछ इस प्रकार देखने को मिल जाता है। राइट साइड में देखें तो यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट बटन देखने को मिल जाते हैं। लेफ्ट साइड में वॉल्यूम कंट्रोल्स और सिम ट्रे दिया गया है। नीचे आपको 3.5 mm jack, primary mic, type C charging port और स्पीकर ग्रिल्स देखने को मिल जाते हैं। ऊपर साइड कुछ भी नहीं है। दोस्तों, इस स्मार्टफोन की प्राइस अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये रखी गई है और ऑफलाइन वाले लोगों को target करती है। चलिए दोस्तों, अब आते हैं इसके कैमरा पर। तो दोस्तों, पीछे साइड में आपको 50 प्लस 2 मेगापिक्सल का ड्यूअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। इसमें आपको अल्ट्रा एच डी सेक्शन में 108 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। हालांकि कंपनी ने सिर्फ 50 मेगापिक्सल के तौर पर ही इसको पेश किया है, लेकिन अल्ट्रा एच डी में 108 मेगापिक्सल का कैमरा दे दिया है, जो कि बस नाम का है, जो कि 50 मेगापिक्सल के पिक्सल को ही बाइंडिंग करके 108 मेगापिक्सल कर दिया गया है। 50 मेगापिक्सल में एफ बाई वन पॉइंट एट का अपर्चर देखने को मिलता है, जिसमें कौन सा सेंसर यूज किया गया है वो कंपनी ने मेंशन नहीं किया है। सेकेंडरी कैमरा 2 मेगापिक्सल का एक डेप्थ कैमरा है। फ्रंट की बात करें तो यहाँ पर आपको वी शेप नॉच देखने को मिलता है, जिसमें 8 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है, जिसका अपर्चर एफ बाई टू पॉइंट जीरो है। कैमरा यूआई की बात करें तो यहाँ पर आप इसके कैमरा इंटरफेस को देख सकते हैं। कैमरा सेक्शन में बहुत ही बेसिक फंक्शंस दिए गए हैं।
चलिए दोस्तों, अब इसके camera samples देखते हैं।
चलिए दोस्तों, अब देखते हैं camera samples को और शुरुआत करते हैं रात के इमेज से। तो इस इमेज को देखें तो यह नॉर्मल मोड पर ली गई है और ये 50 मेगापिक्सल पर ली गई है। हालांकि दोनों फोटो को डिफ्रेंशिएट करना थोड़ा मुश्किल है। दोनों ही इमेज काफी शार्प आए हैं, लेकिन डायनेमिक रेंज की बात करें तो वो उतनी ठीक नहीं लगी मुझे। ये इमेज नाइट मोड में ली गई है और ये इमेज अल्ट्रा एच डी ऑप्शन का यूज करके ली गई है। अल्ट्रा एच डी यानी कि 108 मेगापिक्सल पर 50 मेगापिक्सल और अल्ट्रा एच डी में थोड़े से फर्क आपको देखने को मिलेंगे। बाकी अल्ट्रा एच डी का ये ऑप्शन इमेज की फाइल साइज को बढ़ाने का काम करता है। ह्यूमन सब्जेक्ट में नॉर्मल मोड पर आप देख सकते हैं इसने मेरे फेस को पूरा व्हाइट कर दिया है, जैसे मैंने कोई मेकअप कर रखा हो। वहीं डिटेल वाइज इसमें अच्छी डिटेलिंग देखने को मिल रही है। मेरे कपड़े का कलर सेम है। बैकग्राउंड को थोड़ा ब्राइट करने की कोशिश की गई है। जूम करने पर नॉर्मल मोड और 50 मेगापिक्सल में कोई अंतर देखने को नहीं मिलता है। पोर्ट्रेट मोड में देखें तो इसने काफी अच्छा किया है और मेरे कपड़े का कलर और डिटेलिंग सही देखने को मिल रही है।
बाकी इसने मेरे फेस को फिर से चमका दिया है और ये चीज हो सकता है बहुतों को पसंद भी आ जाए। बाकी इसका पोर्ट्रेट मोड ठीक काम कर रहा है। चलिए कुछ सैंपल्स देखते हैं। ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है ten eighty p thirty F P S पर और इसमें बस दो ही ऑप्शंस हैं, सेवन ट्वेंटी पी और टेन एटी पी। चलिए दोस्तों अब मैं चल के दिखाता हूँ जिससे कि इसका स्टेबलाइजेशन कैसा है वो आपको पता चल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ किसी भी प्रकार का स्टेबलाइजेशन देखने को नहीं मिलता है और इसमें आपको टेन एक्स तक का जूम सपोर्ट देखने को मिलता है, जिसकी क्वालिटी आप देख सकते हैं। बाकी वीडियो की क्वालिटी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। इसमें आपको सेवन ट्वेंटी पी पर वन ट्वेंटी एफ पी एस का स्लो मोशन देखने को मिलता है, जिसकी क्वालिटी आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों अब फ्रंट कैमरा से लिए गए सैंपल्स देखते हैं। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं मेरे फेस को चिकना बनाने की कोशिश की गई है। बाकी कपड़े पर की डिटेलिंग काफी सही आई है और डायनेमिक रेंज भी ठीक आया है। ये इमेज नाइट मोड में ली गई है, सो इसकी क्वालिटी को आप खुद जज कर सकते हैं। दोस्तों इसका पोर्ट्रेट मोड नॉर्मल मोड से काफी अच्छा आता है और बिल्कुल परफेक्टली कैप्चर किया है। अगर बात करें पूरे बॉडी की तो चलिए दोस्तों आप कुछ सैंपल्स देखते हैं। दोस्तों ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है ten eighty p thirty F P S पर और इसकी क्वालिटी कैसी है आप देख सकते हैं। इसमें हम जो मैक्सिमम शूट कर सकते हैं वो टेन एटी पी पर ही शूट कर सकते हैं। डायनेमिक रेंज ठीक देखने को मिल जाता है। हालांकि इसमें भी आपको ई I S यानी इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन देखने को नहीं मिलता है। अगेंस्ट द लाइट इसकी परफॉर्मेंस देख सकते हैं। फ्रंट कैमरा में स्लो मोशन का ऑप्शन नहीं मिलेगा। दोस्तों ये थे रात के सैंपल्स, अब दिन के देखते हैं। ये नॉर्मल मोड पर ली गई है और यहाँ जो डिटेलिंग मिल रही है कपड़े पर वह काफी सही लग रही है और नेचुरल कलर प्रोड्यूस कर रही है। वहीं चेहरे को इसने ऑटोमेटिकली ही ब्यूटीफाई कर दिया है, जिससे चेहरे की डिटेलिंग खत्म हो गई है। डायनेमिक रेंज ठीक देखने को मिल जाते हैं। वहीं 50 मेगापिक्सल पर भी कोई खास चेंजेस देखने को नहीं मिलती है। दोनों ही मोड पर सेम रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। बैकग्राउंड ब्लर इसमें सही देखने को मिल जाता है। इसका एज सिलेक्शन काफी अच्छा लगा मुझे। शार्पनेस ठीक देखने को मिल जाती है। ओवरऑल इसका पोर्ट्रेट मोड काफी बढ़िया काम करता है। चलिए कुछ सैंपल्स देखते हैं। दोस्तों ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है ten eighty p thirty F P S पर और दिन में इसकी क्वालिटी कैसी है और इसका डायनेमिक रेंज कैसा है वो आप देख सकते हैं। जूम की क्वालिटी देख सकते हैं और एक्सपोजर कैसा एडजस्ट करता है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। स्लो मोशन भी आप देख सकते हैं seven twenty p one twenty F P S पर। चलिए दोस्तों अब दिन में लिए गए फ्रंट कैमरा के फोटोज देखते हैं। यहाँ पर देखें तो दोस्तों इसका जो कलर टोन है बिल्कुल नेचुरल आता है और इसके डायनेमिक रेंज की बात करें तो डायनेमिक रेंज ठीक ठाक है। इसका 8 मेगापिक्सल का कैमरा ठीक काम कर लेता है। इसके फ्रंट कैमरा से लिए गए पोर्ट्रेट शॉट की बात करें तो इसके फोटोज काफी अच्छे आ जाते हैं और इसका ए सिलेक्शन काफी अच्छा लगा मुझे। ओवरऑल इसका पोर्ट्रेट मोड काफी अच्छा काम करता है और नॉर्मल मोड से काफी अच्छे आ जाते हैं। दोस्तों ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है ten eighty p thirty F P S पर और इसकी क्वालिटी कैसी है वो आप देख सकते हैं। दोस्तों इसमें आपको ई I S देखने को नहीं मिलेगा और इसकी डायनेमिक रेंज कैसी है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं।
दोस्तों इसके कैमरा सैंपल देख के आपको एक अंदाजा लग गया होगा कि इसका कैमरा परफॉर्मेंस कैसा है।
दोस्तों, इसकी प्राइस अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये रखी गई है और इस स्मार्टफोन को offline market को ध्यान में रखकर launch किया गया है। अगर पर्सनली मैं इस स्मार्टफोन की बात करूं तो ये मुझे एक ठीक ठाक फोन लगा है, बस मैं इतना ही कहूंगा। दोस्तों, I hope कि आपको ये मेरा video अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये मेरा video अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे इस चैनल को subscribe करना ना भूलें। और हाँ दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरे सारे वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।